Hello friends, welcome to my channel. आज की वीडियो में हम ब्लड नॉट डिस्कस करेंगे जो कि अतुल फोगाट की लिखी हुई है। अतुल फोगाट एक साउथ अफ्रीकन प्लेराइट थे, नोवेलिस्ट, एक्टर और प्रोफेसर थे। वो अपने साउथ अफ्रीकन सोसाइटी के जो अपार्थाइड पीरियड की जो साउथ अफ्रीकन सोसाइटी थी उसकी एनालिसिस के लिए जाने जाते हैं। अपार्थाइड पीरियड वो पीरियड था जबकि अपार्थाइड लॉ था, मतलब ब्रिटिश लोग साउथ अफ्रीका के आने के बाद वो लोग, क्योंकि वो लोग वाइट थे और साउथ अफ्रीकन लोग ब्लैक थे, उन्होंने ऐसे सारे लॉज बनाए जो कि वाइट और ब्लैक पीपल को डिस्क्रिमिनेट करते थे और ब्लैक लोगों को इन्फेरियर माना जाता था, नीच भाव से देखा जाता था। तो फिर ये उस टाइम की बात है। जो सेटिंग है इस प्ले की वो एक ही कमरे में है, मतलब पूरा प्ले एक ही कमरे में ख़त्म हो जाता है। और ये कमरा है नॉन वाइट लोकेशन में, मतलब जहाँ पे ब्लैक पीपल रहते हैं, साउथ अफ्रीका के पोर्ट एलिजाबेथ के पास कोस्टन नाम के एक टाउन में। इस कमरे में एक डोर है, एक विंडो है, दो बेड है, जिसमें से एक के ऊपर कुछ किताबें और एक अलार्म क्लॉक रखी हुई थी। एक्चुअली ये बेड मोरिस की थी। तो फिर इसमें सिर्फ दो कैरेक्टर्स है, एक है मोरिस जो कि वाइट स्किन्ड है, मतलब वाइट है, और दूसरा है जकारिया जो कि ब्लैक है। अब आप ये सोच रहे होंगे कि ये दोनों जो है ये दोनों भाई थे। अब ताजुब की बात ये है कि एक ब्लैक और वाइट भाई भाई कैसे हो गए। तो फिर आपको मैं बता दूँ कि इन दोनों की जो माँ थी वो ब्लैक थी, कॉमन माँ थी, और इनके जो पापा थे वो अलग अलग थे। मोरिस के पापा वाइट थे और जकारिया के पापा ब्लैक थे। उसके बाद यहाँ पे हम चलते हैं, शुरू करते हैं सीन वन। सीन वन में कुछ ऐसा दिखाता है कि जकारिया अपने काम से बहुत थका हारा वापस लौट के आता है और मोरिस जो कि उसका भाई है उसके लिए पानी गर्म करता है और उसमें उसको पैर डुबोने के लिए देता है। तो फिर वो जो पानी का स्मेल है वो जकारिया को थोड़ा अलग टाइप का लगता है, तो वो मोरिस से पूछता है कि ये वो स्मेल तो नहीं है। तो फिर मोरिस एक नया सॉल्ट लाया होता है, रेडियम सॉल्ट। पहले वो अलग सॉल्ट यूज़ करता था, तो फिर वो दिखाता है कि देखो मैंने अपना सॉल्ट बदल दिया है, इसीलिए तुमको स्मेल अलग लग रहा है, क्योंकि तुम्हारे जो पुराने वाले सॉल्ट में तुमको आराम नहीं मिल रहा था। सारा दिन काम करने के बाद जैक के पैर में सूजन हो जाती थी और उसका आराम नहीं मिलता था, इसीलिए मोरिस ने एक और सॉल्ट लेकर आया जिस जो कि ज़्यादा अच्छा ट्रीटमेंट करने के लिए जाना जाता था। उसके बाद जैक पूछता है कि ये जो नया वाला सॉल्ट है ये कितने का है, तो मतलब कितना प्राइस का है। तो फिर मोरिस कहता है कि देखो जैक, प्राइस मैटर नहीं करता, मैटर करता है कि तुम्हारा जो है वो क्योर हो रहा है कि नहीं, तुमको आराम मिल रहा है कि नहीं। फिर भी जैक ज़बरदस्ती करता है, तो मोरिस बताता है कि वो थर्टी सेंट्स का है, सॉरी ट्वेंटी फाइव सेंट्स का है, जबकि जो पुराना वाला सॉल्ट था वो थर्टी सेंट्स का था। और इस जो सॉल्ट से, नए वाले सॉल्ट से जैक को बहुत ज़्यादा रिलीफ भी मिल रहा था। तो फिर जैक हंसने लगता है और पूछता है कि ऐसा क्यों, जो सॉल्ट बेटर काम करता है, क्योर करता है, वो कम प्राइस का, और जो काम नहीं करता ठीक से वो ज़्यादा प्राइस का है। लेकिन हालांकि पुराने वाले सॉल्ट का जो स्मेल है वो इस, इस वाले सॉल्ट से ज़्यादा अच्छा है। तो फिर मोरिस बता मोरिस बताता है कि शायद ऐसा इसलिए क्योंकि वो पुराना वाला सॉल्ट बहुत ही ज़्यादा नाम कमा चुका है, बहुत लोग उसको खरीदते हैं, तो ज़्यादा प्रॉफिट कमाने के लिए उसका प्राइस ज़्यादा होगा।
उसके बाद जो है ज़कारिया फिर इरिटेट हो जाता है और कहने लगता है कि अरे, मेरी जो इतनी सारी मेहनत की कमाई है हर हफ़्ते, मेरी मेहनत की कमाई वो शॉपकीपर खा रहा था, बेकार में पाँच सेंट हर हफ़्ते ज़्यादा ले रहा था। ऐसा करके वो थोड़ा चिड़चिड़ हो जाता है। उसके बाद मोरिस उसको पूछता है कि क्या उसने अपने बॉस से कहा कि वो अपनी जो काम करने की जगह बदल दे, क्योंकि वहाँ पे उसको तकलीफ़ हो रही थी। और ज़कारिया ने कहा भी था, लेकिन जो उसके बॉस थे वो माने नहीं, वो बोले कि या तो तुम अपनी जगह पे जाके चुपचाप खड़े हो जाओ या फिर हेल्प पे चले जाओ। तो फिर ये जो है, ये बहुत ज़्यादा इनह्यूमैनिटी हो रही थी ज़कारिया के साथ, क्योंकि उसको तकलीफ़ हो रही थी, बाहर ही उसको काम करना पड़ रहा था, उसके पैरों में सूजन हो जाती थी। उसके बाद जैक को उसके नेवर की याद आती है, जिसका नाम था मिनी, और वो जैक का बहुत ही अच्छा दोस्त था। अक्सर वो रात को जैक से मिलने के लिए आता था, वो गिटार बजाता था, बहुत ही खूबसूरत गाना गाता था, जिसको कि जैक बहुत ज़्यादा इन्जॉय करता था। वो साथ में जाते थे और लड़कियों के साथ ऐसे मस्ती करते थे। और हर फ्राइडे की नाइट को, फ्राइडे रात को वो जो मिनी था, वो गोल्डन मोमेंट्स लेकर आता था। फ्राइडे को उनको उनकी सैलरी मिलती थी। गोल्डन मोमेंट्स एक बियर है, एक शराब है, वो लेकर आता था और दोनों पी के एंजॉय करते थे। जैक ये सब याद करता है और दुखी होता है कि उसकी जो बहुत ही अच्छी और खूबसूरत ज़िंदगी थी, वो न जाने कहाँ खो गई, क्योंकि मोरिस, जो, क्योंकि मिनी उसके पास आना बंद कर चुका था। लेकिन ऐसा क्यों था? आखिर उसने आना बंद क्यों कर दिया? तभी जो मोरिस है वो कहता है कि देखो, उसने आना बंद कर दिया ना, तो फिर तुम अपना टाइम क्यों बर्बाद कर रहे हो उसके बारे में सोच के? कोई फ़ायदा है क्या? नहीं, तुम्हें उल्टा हमारे फार्म के बारे में सोचना चाहिए। एक्चुअली मोरिस ने एक प्लान बनाया था जिसके हिसाब से वो लोग एक टू मैन फार्म खोलना चाहते थे, मतलब दो लोगों का एक फार्म होगा जिसमें वो लोग अपनी खेती करेंगे, अपने पेट्स रखेंगे, अपना कैटल रखेंगे। तो फिर हमें उसके बारे में सोचना चाहिए, अपने ब्राइट फ्यूचर के बारे में सोचना चाहिए, ना कि जो जा चुका है उसके बारे में। उसके बाद मोरिस जैक को बुलाता है ये डिसाइड करने के लिए कि उनके फार्म का जो जगह है वो कहाँ पे होगा और कितनी प्राइसिंग चल रही है बाहर जगह की। लेकिन जैक फ्रस्ट्रेटेड हो जाता है और वो सीधा मना कर देता है, कहता है कि मुझे तुम्हारे फार्म में कोई इंटरेस्ट नहीं है, समझे? तुमने मुझे समझ क्या रखा है, मैं इंसान हूँ या क्या हूँ? इस दुनिया में दो तरह के लोग बने हैं, एक है लड़का और एक है लड़की, और दोनों को एक दूसरे को मिलना होता है। मैं भी एक लड़का हूँ और मुझे भी एक लड़की चाहिए, मैं ऐसे नहीं जी सकता। और वैसे भी दस साल तक तो मैं तुम्हारे बिना ही रह रहा था, तुम्हारे आने से पहले मेरे पास कोई फ्यूचर प्लान्स नहीं थे, कोई सेविंग्स नहीं थे। हम लोग क्या रह नहीं रहे थे? मैं क्या शांति से नहीं था? मैं क्या अपनी लाइफ एंजॉय नहीं कर रहा था? क्योंकि मोरिस के आने के बाद वो क्या है, वो उसने जैक का शराब पीना, लड़कियों के साथ घूमना वगैरह सब बंद कर दिया था ताकि वो पैसे सेव कर सके अपने फार्म के लिए। और मोरिस काम नहीं करता था, सिर्फ जकारिया काम करता था, मोरिस घर का काम करता था, इसलिए जकारिया की सारी अर्निंग्स को वो सेव करने की कोशिश कर रहा था। उसके बाद किसी तरह मोरिस जकारिया को शांत कर देता है और फिर उसे कहता है कि चलो हम बात करते हैं, बात करने से थोड़ी तुम्हें मदद हो जाएगी। तो फिर जकारिया कोनी फरारिया के बारे में बोलता है जो कि उसकी पहली क्रश थी और कैसे वो उससे छुप छुप के मिलने के लिए झाड़ियों में जाता था।
उसके बाद जैक के फ्रस्ट्रेशन को देखते हुए मोरिस एक आइडिया निकालता है कि जैक को एक पेन पाल रखना चाहिए। तो ये पेन पाल क्या होता है? पाल का मतलब फ्रेंड होता है। तो फिर हमारे जैसे अभी के ज़माने में डेटिंग ऐप्स वगैरह होते हैं, वैसे ही उस टाइम में एक पेन पाल का था। मतलब न्यूज़पेपर में कुछ लोग एड्स डालते थे अपनी बायोस के साथ, जैसे हम अपनी सोशल मीडिया में डालते हैं वैसे ही। और उन वो लोग ढूंढते थे अपने ही जैसे या अपने जैसा उनको चाहिए वैसे किसी दोस्त को, ज़्यादातर के अपोजिट जेंडर के दोस्त को ढूंढते थे। तो फिर उसके बाद ढूँढने के बाद उनको लेटर्स लिखा करते थे और लेटर के थ्रू बातचीत किया करते थे और डेट करते थे। तो फिर यही आइडिया मोरिस ने दिया था जैक को। और पहले तो जैक इस आइडिया से बहुत ज़्यादा इरिटेट हुआ क्योंकि उससे पढ़ना लिखना नहीं आता, तो फिर वो लेटर्स कैसे लिखेगा। लेकिन मोरिस कहता है कि मैं तुम्हारे लिए लेटर लिखूंगा, तुम चिंता मत करो, मैं लिखूंगा भी पढ़ूंगा भी और तुम दोनों के बीच में मैं, मैं कोई भी टांग नहीं अड़ाऊंगा, तुम बोलना क्या लिखना है लेटर में, मैं लिख दूंगा, बस मेरा इतना काम है। उसके बाद ज़कारिया पूछता है मोरिस को कि मोरिस तुम वापस क्यों आए आखिर, इतने टाइम बाद वापस आने का क्या रीज़न है? तो फिर मोरिस कहता है कि देखो हमारे पापा लोगों को हम नहीं जानते और हमारी माँ जो है वो बहुत कम एज में, हमारे हम बहुत छोटे थे वो मर गई, और भाई बहन और कोई है नहीं, बस तुम ही एक भाई हो, इसीलिए मेरी फैमिली के नाम पे मेरे पास एक तुम ही हो, तो फिर मुझे लगा कि मैं तुम्हें कैसे अकेला छोड़ सकता हूँ, इसीलिए मैं वापस आ गया। उसके बाद जैक जो है सब ये सब सुनते सुनते जैक सो जाता है। मोरिस फिर बाइबल निकालता है और एक एक्सट्रैक्ट पढ़ता है जिसमें कि लिखा होता है कि कैसे एक भाई ने अपने भाई को बुरे कंडीशन में अकेला छोड़ के वो चला गया, लेकिन बाद में उसको रियलाइज़ हुआ उसकी गलती, इसीलिए वो वापस आ गया अपने भाई के पास। तो फिर आप समझ रहे होंगे कि ये जो फ्रेज़ है बाइबल का, ये कहीं ना कहीं मोरिस और ज़कारी के साथ मैच करता है और शायद यही फ्रेज़ पढ़ के ही मोरिस वापस आया था। उसके बाद आता है सीन टू। सीन टू में जैक जो है वो अगले दिन न्यूज़पेपर लेकर आता है जिसमें कि एडवर्टाइजमेंट होते हैं, तीन लड़कियां होती हैं, इथल, नेली और बेटी। तो फिर मोरिस पूछता है कि तुम्हें कौन सी चाहिए, तो जैक बोल तो जैक इथल लैंग को चूज़ करता है। सारा बायो पढ़ता है मोरिस एक एक करके, जैक को इथल लैंग पसंद आती है, वो अट्ठारह साल की लड़की है और मैच्योर्ड लड़की है। तो फिर जैक को फिर भी इंटरेस्ट नहीं आ रहा था, वो चाह रहा था कि थोड़ा कुछ पिक्स देखे, अगर वो देखता तो फिर उसे कुछ इंटरेस्ट आता, बिना देखे ऐसे ही लेटर में बात करने में मज़ा नहीं है। तो फिर मोरिस इसीलिए लेटर में लिख, पहला लेटर लिखता है इथल को, जिसमें कि वो उसे एक पिक देने की डिमांड करता है ताकि जैक उसको देख सके और इमेजिन करके उससे बात कर सके। उसके बाद ज़कारिया बार बार मॉरिस को पूछता है कि क्या तुम्हें कभी किसी लड़की में इंटरेस्ट नहीं आया? तो फिर मॉरिस कहता है कि ऐसा नहीं है कि मुझे इंटरेस्ट नहीं है, मुझे इंटरेस्ट आया भी, कोई कोई मुझे अच्छी भी लगी थी, लेकिन मैं तुम्हें बताऊँ कि मैंने कभी किसी को क्यों नहीं अपनाया, ऐसा कुछ बोलने ही वाला होता है कि तुम पूछो क्यों नहीं अपनाया, तभी जैक सो गया होता है। यहाँ पे सीन टू ख़त्म होता है। तो इथल लैंग जो है वो आउटशन के लेने वाले रहने वाली है। उसके बाद है सीन थ्री। सीन थ्री में जो लेटर जैक ने भेजा था उसका रिप्लाई आता है, मतलब इथल का लेटर आता है जैक के पास। उसने अपना एक फ़ोटो भी भेजा होता है जैक को। तो फ़ोटो देख के मोरिस को पता चलता है कि इथल एक वाइट लड़की है और जबकि जैक ब्लैक है। और साउथ अफ्रीका में अपार्थाइड लॉ के हिसाब से एक ब्लैक और एक वाइट एक दूसरे को डेट नहीं कर सकते, एक दूसरे से प्यार नहीं कर सकते, एक दूसरे से शादी नहीं कर सकते थे।
ऐसा डेटिंग करना एक क्राइम था। तो इसीलिए मोरिस तभी कहता है कि हमसे गलती हो गई, तुम गलती से ब्लैक लोगों का नहीं वाइट लोगों का न्यूज़पेपर ले आए। मतलब देखिए न्यूज़पेपर भी अलग अलग आता है, वाइट का अलग, ब्लैक लोगों के लिए अलग। और तुम गलती से वाइट लोगों का ले आए, तुम अभी के अभी ये लेटर जला दो, वरना तुम एक बहुत बड़ा क्राइम कर लोगे और पुलिस तुम्हें लेकर चली जाएगी, बहुत बड़ा पनिशमेंट मिलेगा। लेकिन जैक जो है अब इथिल की फ़ोटो देखने के बाद और उसकी खूबसूरती देखने के बाद वो उस पर इतना ज़्यादा पागल हो जाता है कि वो ये जो चीज़ है उसको बंद नहीं करना चाहता, वो अपनी बातचीत इथिल के साथ कंटिन्यू करना चाहता था। मोरिस के बार बार वार्न करने के बावजूद भी फिर जो है जैक मोरिस को ही ब्लेम करता है कि देखो ये पेन पाल का आइडिया तुम्हारा था, इसलिए जो भी गड़बड़ हुई है उसके जिम्मेदार तुम हो। लेकिन मोरिस कहता है कि क्यों क्यों? तुम्हें तो पहले इंटरेस्ट नहीं था इस पेन पाल में, लेकिन जब से तुम्हें पता चला कि इथल एक वाइट है, तब से तुम्हें इंटरेस्ट आने लगा। सीधा सीधा बोलो ना कि तुम्हें वाइट वुमेन में इंटरेस्ट है। तो जैक बोलता है कि हाँ मुझे इंटरेस्ट है तो क्या, और मुझे उससे बात करनी है, और वैसे भी हम तो लेटर्स में बात करें, उससे कौन सा पता चलने वाला है, मुझे बात करनी है। और वो आग से खेलने के लिए पूरी तरह से तैयार था। उसके बाद वो बताता है कि देखो मोरिस, वो मेरे लेटर का वेट कर रही होगी, एक खूबसूरत लड़की, और मैं ज़कारिया एक बुरे आदमी की तरह उसके लेटर को जला दूंगा बिना रिप्लाई किए, और वो बेचारी वेट करती रहे, थोड़ी ना अच्छा लगता है ऐसा। उसके बाद वो उसको कन्विंस कर लेता है एक दूसरा लेटर लिखने के लिए। इथल ने अपने लेटर में लिखा होता है कि देखो तुमने पिक मांगी थी इसलिए मैंने अपनी पिक दे दी है, और वो थोड़ा बहुत आउटशन के बारे में बताती है, थोड़ा बहुत पोर्ट एलिजाबेथ के बारे में पूछती है, और ये भी पूछती है कि जैक क्या तुम्हारे पास कार है, और उसने जैक से उसकी पिक की डिमांड की होती है। तो अभी रिप्लाई में जैक क्या लिखता है वो देखते हैं। तो जैक अपना थोड़ा मतलब इम्प्रेस करने के लिए उसको झूठ बोल देता है कि हाँ मेरे पास कार है। फिर उसके बाद फ़ोटो तो दे नहीं सकता वरना वो पकड़ा जाएगा, इसलिए वो कहता है कि देखो अभी विंटर सीज़न चल रहा है, अभी मैं फ़ोटो अच्छी नहीं आएगी, तो स्प्रिंग सीज़न आ जाने दो, उसके बाद मैं फ़ोटो उठा के तुमको भेज दूँगा। मोरिस फिर एक बार वार्न करता है लेकिन जैक नहीं सुनता। उसके बाद दोनों भाई अपनी जो माँ की कुछ यादों के बारे में बातचीत करने लगते हैं कि उनकी माँ कैसी थी, उनका पहनावा कैसा था, जिससे हमको पता चलता है कि इन दोनों की माँ जो है वो ब्लैक थी। उसके बाद वो दोनों अपनी पुरानी गाड़ी के बारे में सोचते हैं कि जो कि किसी कबाड़ खाने में पड़ी होगी, किसी कबाड़ की तरह, और पूरी तरह से ख़राब हो चुकी होगी। और फिर वो लोग याद करते हैं एक ऐसी गेम जो लोग वो लोग बचपन में खेला करते थे, ड्राइविंग टू द हिल, जिसमें कि वो लोग ऐसे इमेजिन करते थे मानो दोनों कार चला रहे हो, ज़कारिया कार चला रहा होता है, मोरिस उसके पास में बैठ के बाहर क्या क्या हो रहा है, क्या क्या सारी चीज़ें गुजर रही हैं, उन सब के बारे में ज़कारिया को बताता है जो कुछ भी आसपास हो रहा होता है। और उसके बाद चलाते चलाते उनकी स्पीड बढ़ती जाती है, उनकी कार की स्पीड बढ़ाते बढ़ाते वो लोग एक जंगल में एक तितलियों के एक झुंड के बीच में जा पहुंचते हैं। तो ऐसा उनका गेम था। उसके बाद ये सब याद करते करते मोरिस कहने लगता है कि अरे कहाँ चले गए वो अच्छे दिन, कहाँ खो गए न जाने। फिर जैक बोलता है कि हाँ यार सच्ची में ना जाने कहाँ से आ गया ये बुरा समय हमारे लिए, ये ईयर तो ऐसे पास हो गया जैसे कि कुछ पता ही नहीं चला कि हमने कुछ किया भी है, मतलब इतना बेकार ईयर उनका पास हुआ था। तो फिर कहाँ से आया ये बुरा टाइम? तो मोरिस कहता है कि फ्रॉम आउटशन, मतलब वो इनडायरेक्टली इथल लैंग को बुरा दिन बता रहा है, मुसीबत बता रहा है। तो यहाँ पे सीन थ्री ख़त्म होता है।
तो हम इस वीडियो में को यहीं ख़त्म करते हैं। अगली वीडियो में मैं इसका पार्ट टू पार्ट टू में मैं बाकी के जो चार सीन्स है, टोटल सेवन सीन्स हैं, मैं बाकी के चार सीन्स समझाऊंगी। तो चलिए मिलते हैं हम अपनी अगली वीडियो में। अगर वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को like, share और subscribe करना मत भूलिएगा। मुझे comment सेक्शन में बताइएगा कि वीडियो कैसी लगी और आपको क्या लगता है कि मोरिस क्यों जैक के पास वापस आया। क्या उसको एक सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी की वजह से वो वापस आया या फिर वो इसलिए वापस आया क्योंकि वो अपने भाई से बहुत प्यार करता था और उसकी फ़िक्र करता था? मुझे comment सेक्शन में लिख के ज़रूर बताइएगा। तो चलिए वीडियो ख़त्म करते हैं, तब तक के लिए गुड बाय, मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में।